आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। कोविड मरीजों की संख्या फिर से बढ़ रही है, इसलिए सभी श्रोताओं से अपील है कि कोई भी कोताही न बरतें। सभी सुरक्षा उपायों का पालन करें और 45 वर्ष से ऊपर के सभी लोग बेहिचक टीका लगवाएं। सुरक्षित रहें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क पहनें, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और मुंह साफ रखें। अब मुख्य समाचार। कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए प्रदेश के कुछ शहरों में कर्फ्यू की अवधि बढ़ाई गई। कोविड संक्रमण की दर कम करने को प्राथमिकता दी जाए, मुख्यमंत्री ने दिए निर्देश। और आईपीएल क्रिकेट में दिल्ली कैपिटल्स और चेन्नई सुपर किंग्स ने अपने अपने मैच जीते। और अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में कोरोना संक्रमण को देखते हुए कुछ शहरों में कर्फ्यू की अवधि बढ़ा दी गई है। भोपाल में तीन मई की सुबह छह बजे तक कोरोना कर्फ्यू लागू रहेगा। कलेक्टर अविनाश लवानिया ने भोपाल नगर निगम क्षेत्र और बैरसिया नगर पालिका क्षेत्र में 26 अप्रैल सुबह छह बजे से तीन मई सुबह छह बजे तक धारा एक के तहत कोरोना कर्फ्यू का संशोधित आदेश जारी किया है। जबलपुर में अब एक मई की सुबह छह बजे तक कोरोना कर्फ्यू लागू रहेगा। शाजापुर में तीस अप्रैल रात दस बजे तक के लिए कोरोना कर्फ्यू लगाने के आदेश जारी किए गए हैं। सागर में एक मई तक कर्फ्यू बढ़ा दिया गया है। रतलाम में एक मई तक, वहीं गुना, छिंदवाड़ा, बड़वानी, मंदसौर में तीन मई तक के लिए कर्फ्यू की अवधि बढ़ा दी गई है। दूसरी ओर बीते रविवार को प्रदेश में तेरह हजार छह सौ एक संक्रमण के नए मामले मिले। इन्हें मिलाकर राज्य में अब इक्यानवे हजार पांच सौ अड़तालीस सक्रिय मामले हो गए हैं। दूसरी ओर शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण की दर कम हो रही है। बाईस अप्रैल को यह दर चौबीस दशमलव दो नौ प्रतिशत थी, वहीं यह दर गिरकर पच्चीस अप्रैल को तेईस दशमलव शून्य एक प्रतिशत रह गई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश में कोविड संक्रमण दर को कम करने को सर्वोच्च प्राथमिकता दी जाए। इसके लिए जरूरी प्रयासों को पूरी सख्ती के साथ लागू किया जाए। वे सभी जिलों के कोविड नियंत्रण के प्रभारी मंत्री और अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे थे। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने सभी प्रभारी मंत्रियों से कहा कि होम आइसोलेशन और कोविड केयर सेंटर की व्यवस्थाओं की व्यक्तिगत रूप से नियमित समीक्षा की जाए। उन्होंने कहा कि ऑक्सीजन का वैज्ञानिक तरीके से उचित उपयोग की व्यवस्थाओं के लिए ऑक्सीजन ऑडिट संबंधित जिले के प्रभारी अधिकारी कराएं। उन्होंने ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक ग्राम पंचायत में क्वारंटीन सेंटर बनाने के निर्देश दिए। सेंटर पर प्रभावी रूप से बुनियादी इंतजाम किए जाए, सरकार द्वारा व्यय भार का वहन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि संक्रमण नियंत्रण के अल्पकालिक प्रयास संक्रमण की दर में कमी लाएंगे, इसका स्थायी समाधान वैक्सीनेशन ही है।
कोरोना संकट के कारण ऑक्सीजन की भारी कमी से निपटने के लिए सरकार ने देश के सभी जिला अस्पतालों में मेडिकल ऑक्सीजन प्लांट लगाने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री ने पीएम केयर फंड से ऐसे पांच सौ इक्यावन प्लांट को मंजूरी दे दी है। साथ ही इन्हें जल्द चालू करने के निर्देश भी दिए हैं। दूसरी ओर प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने बताया कि राज्य के सैंतीस जिलों के जिला अस्पतालों में ऑक्सीजन सेपरेशन प्लांट तैयार किए जा रहे हैं, जिससे अस्पताल ऑक्सीजन के मामले में अब आत्मनिर्भर हो जाएंगे। इन जिलों में 10 से 15 मई तक ऑक्सीजन सेपरेशन प्लांट चालू हो जाएंगे। इनके अलावा अभी बालाघाट, बड़वानी, शहडोल, जबलपुर, दमोह, सतना, मंदसौर सहित आठ जिलों में इन प्लांट्स को लगाने की स्वीकृति सरकार ने प्रदान की है। गुना से साहित्यकार डॉक्टर सतीश चतुर्वेदी ने लोगों से कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने की अपील की है।
हम नमस्ते करें, घर में घुसें तो हाथ पैर धोकर घुसें और अच्छा हो बाहर जब भी जाएं मास्क बचाव है और बचाव ही उपाय है। मित्रों, जीवन सारे कर्मों का, कर्मों का, धर्मों का आधार है, इसे बचाए रखें, बहुत कीमती है।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
केंद्र सरकार ने बढ़ते कोरोना संक्रमण पर कारगर नियंत्रण के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को संक्रमणग्रस्त जिलों में कड़ी कार्रवाई और स्थानीय कंटेनमेंट उपाय करने की सलाह दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि संक्रमण की श्रृंखला तोड़ने के लिए चौदह दिन की अवधि के लिए स्थानीय नियंत्रण क्षेत्र यानी कंटेनमेंट जोन बनाया जा सकता है। मंत्रालय ने ऐसे क्षेत्रों में नियंत्रण उपायों में सख्ती लाने को कहा है जहां संक्रमण में काफी बढ़ोतरी हो रही है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। प्रदेश में अब तक एक लाख पांच हजार से अधिक कोरोना वॉलंटियर्स ने रजिस्ट्रेशन करवाया है। ये कोरोना वॉलंटियर्स राज्य सरकार के सहयोगी बनकर कोरोना के प्रति जन जागरूकता का प्रभावी कार्य कर रहे हैं। पिछले दिनों मुख्यमंत्री ने सभी क्षेत्रों के कोरोना वॉलंटियर्स से संवाद किया और उनके कार्य को महत्वपूर्ण बताया। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री ने पांच अप्रैल को मैं कोरोना वॉलंटियर योजना शुरू कर समाजसेवी संस्थाओं से आह्वान किया था कि कोरोना संक्रमण को रोकने और समाज में जन जागरूकता लाने के लिए सहभागी बने। प्रदेश के सभी बावन जिलों से कोरोना वॉलंटियर बनने के लिए लोग उत्साह से आगे आए हैं। ये वॉलंटियर जन अभियान परिषद के नेतृत्व और कलेक्टर के मार्गदर्शन में वैक्सीनेशन, मास्क जागरूकता, चिकित्सा सुविधा और होम आइसोलेशन जैसे कार्यों में प्रशासन का सहयोग कर रहे हैं।
अब बात क्रिकेट की। दिल्ली कैपिटल्स ने कल रात आईपीएल क्रिकेट मैच में सनराइजर्स हैदराबाद को सुपर ओवर की आखिरी गेंद पर हरा दिया। चेन्नई के एम चिदम्बरम स्टेडियम में दोनों टीमों ने अपने 20 ओवर में एक सौ उनसठ रन बनाए। मैच टाई होने पर सुपर ओवर का सहारा लिया, जिसमें सनराइजर्स हैदराबाद ने पहले बल्लेबाजी करते हुए सात रन बनाए। जवाब में दिल्ली कैपिटल्स ने सुपर ओवर में राशिद खान के गेंदों पर आठ रन बनाकर मैच जीत लिया। इससे पहले मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में हुए एक मैच में चेन्नई सुपर किंग्स ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरू को उनहत्तर रनों से हरा दिया। चेन्नई सुपर किंग्स ने पहले खेलते हुए 20 ओवर में चार विकेट पर एक सौ इक्यानवे रन बनाए। चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से ड्यूप्लेसिस ने इकतालीस गेंदों पर पचास रन बनाए। जवाब में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरू की टीम 20 ओवर में 122 रन ही बना सकी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। रेलवे ने यात्रियों की बढ़ती संख्या को देखते हुए अप्रैल मई महीने में 330 ट्रेनें चलाने का निर्णय लिया है। गृहमंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने पुलिस मुख्यालय में वरिष्ठ अधिकारियों के साथ चर्चा में ऑक्सीजन और रेमडेसिविर इंजेक्शन की कालाबाजारी को रोकने के लिए टास्क फोर्स बनाने के निर्देश दिए। कृषि विभाग ने सतना जिले के किसानों से फसल कटाई के बाद शेष नरवाई को न जलाने की अपील की है। छिंदवाड़ा जिले में समर्थन मूल्य पर गेहूं उपार्जन के लिए स्थापित किए गए 120 खरीदी केन्द्रों में गेहूं की खरीदी जारी है। अभी तक चौदह हजार दो सौ अट्ठारह कृषकों से आठ लाख बाईस हजार दो सौ तीस क्विंटल गेहूं की खरीदी की जा चुकी है। शिवपुरी जिले में विश्व मलेरिया दिवस पर कल एक जन जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया और गुना जिले में जनता कर्फ्यू और लोगों के सहयोग के सकारात्मक नतीजे मिलने लगे हैं। अब जिले में कोरोना पॉजिटिव प्रकरणों की संख्या सौ से नीचे आ गई है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए प्रदेश के कुछ शहरों में कर्फ्यू की अवधि बढ़ाई गई। कोविड संक्रमण की दर कम करने को प्राथमिकता दी जाए, मुख्यमंत्री ने दिए निर्देश। और आईपीएल क्रिकेट में दिल्ली कैपिटल्स और चेन्नई सुपर किंग्स ने अपने अपने मैच जीते। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अंत में एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।